Hello students, today let's start the third chapter of Honeydew Glimpses of the Past means इतिहास की झलकियाँ। ये चैप्टर आपका कॉमिक बुक की तरह है। आपने कॉमिक बुक तो पढ़ी होंगी। कॉमिक बुक किसे कहते हैं? कि जिसमें स्टोरियाँ, कॉमिक बुक एक स्टोरी बुक होती है जिसमें स्टोरियाँ एक पिक्चर के माध्यम से दी जाती हैं। तो इसी तरह से ये चैप्टर दिया गया है, इसमें पिक्चर के माध्यम से स्टोरी बताई गई है। और इस चैप्टर में सत्रह सौ सत्तावन से अट्ठारह सौ सत्तावन तक की हमारे देश के इतिहास की कुछ चित्रात्मक झलकियाँ हैं, जो चित्र भी दिए गए हैं और झलकियाँ भी दिखाई गई हैं। ये तस्वीरें आपको उन स्थितियों को समझाने में मदद करेंगी जो उन परिस्थितियों की ओर ले गए जिसे अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता युद्ध के रूप में जाना जाता है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में आपने अपनी हिस्ट्री बुक में पढ़ा होगा, तो उसी के कुछ तथ्य इसमें दिए गए हैं और चित्र के माध्यम से ये स्टोरी आपको बताई गई है। और इसमें आप देखिएगा, पहला जो पॉइंट्स दिया गया है, first the martyrs. Martyrs means शहीद। आप चित्र में देख रहे हैं ये पोस्टर, ये चित्र किसका है? लता मंगेशकर का। लता मंगेशकर हैं और ये कौन सा सॉन्ग गा रही हैं? O my countrymen let your eyes fill with tears as your you recall the sacrifices of India's martyrs. Means ए मेरे वतन के लोगों, जरा आँख में भर लो पानी, जो शहीद हुए हैं उनकी जरा याद करो कुर्बानी। ये सॉन्ग आ रही हैं। और सेकंड पॉइंट है इसमें the company's conquest. Company's conquest means company की विजय, सत्रह सौ सत्तावन से लेके अठारह सौ उनचास तक। With its superior weapons the British East India Company was extending its power in eighteen century India. With its superior weapons, अपने सर्वश्रेष्ठ, अपने श्रेष्ठ हथियारों के माध्यम से, वीपन्स मीन्स माध्यम से, the British East India Company was extending means विस्तार कर रही थी, इट्स पावर अपनी शक्ति का, इन एटीन सेंचुरी इंडिया, कि अपने श्रेष्ठ हथियारों के साथ ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी 18वीं शताब्दी के भारत में अपनी शक्ति को बढ़ा रही थी।
इंडिया सत्रह सौ पैंसठ में भारत का map, India, Indian princes British territory की जो पीले रंग में दिखाई दे रहे हैं ये भारतीय राजकुमार हैं और रेड कलर में जो है ये ब्रिटिश राज्य है। यहाँ तक ब्रिटिश राज्य का फैलाव था, लाल रंग में जो दिख रहा है। आगे है India, Indian princes were short sighted, कि जो भारतीय राजकुमार थे वो शॉर्ट साइटेड थे, मीन्स दूरदर्शी नहीं थे, वो मतलब दूर तक की नहीं सोच सकते थे, उनको जैसे बहका दिया जाता था ब्रिटिश लोगों के द्वारा, वो वैसे ही बहक जाते थे। That upstart राजा वाह call the English merchants, they will help me to defeat him. That upstart राजा वाह, कि वो नया धनी राजा अंग्रेज व्यापारियों को बुलाओ। क्या कहता था? Call the English merchants, merchants व्यापारी, अंग्रेजी व्यापारियों को बुलाओ। They will help me to defeat him, कि वे हमें उसको हराने में मदद करेंगे। यानी पहले जो राजा और राजकुमार होते थे वो शॉर्ट साइटेड होते थे, दूरदर्शी नहीं होते थे, और वो अंग्रेज़ों की सहायता लेकर के दूसरे राजाओं को, राजकुमारों को हराया करते थे। लेकिन वे ब्रिटिश लोगों की जो प्लानिंग थी उसको नहीं समझ पा रहे थे कि वो धीरे-धीरे उन्हीं लोगों को आपस में भड़का कर, उनके साथ लड़ाई करा के, उनको हरा करके अपना विस्तार कर रहे थे, क्योंकि वो जिस भी राजकुमार या राजा की हेल्प करते थे उससे बदले में कुछ ना कुछ प्रॉपर्टी ज़रूर मांगते थे, कोई राज्य का हिस्सा इस ले लेते थे, और इस तरीके से धीरे-धीरे उन्होंने अपने राज्य का को बढ़ाया। The people had no peace due to to such constant fights. जो लोग थे हैड नो पीस, उनमें उन्हें शांति नहीं मिली थी, मिल रही थी, लोगों के पास शांति नहीं रही थी due to such constant fights. ऐसे लगातार जो लड़ाइयाँ हो रही थी उनके द्वारा लोगों की शांति भंग हो गई थी। The rivalries helped the East India Company and it could easily subdue Indian princes one by one. इस तरीके से the rivalries help the East India Company, किस शत्रु जो राइवल्स थे, शत्रु थे, उन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी की मदद की और वे आसानी से भारतीय राजकुमारों को एक एक करके जीत पाए। Easily subdue Indian princes by one by, subdue जीत पाए।
A far seeing ruler like the brave Tipu of Mysore fought the British till he died fighting. A far seeing जो दूरदर्शी था, टीपू सुल्तान एक साहसी, मैसूर का साहसी टीपू जो दूरदर्शी शासक था, अंग्रेजों से लड़ते लड़ते मारा गया। Thank God there is peace in the country now, no more wars and no looting by thugs. Thank God, भगवान का धन्यवाद। There is peace in country now, अब देश में शांति है। नो मोर वार्स, अब कोई युद्ध भी नहीं है। And no looting by thug, और ना ही अब ठगों के द्वारा कोई लूटमार हो रही है। It is God. How did Indians react to this conquest, कि इस विजय पर भारतीय लोगों ने कैसे रिएक्ट किया, कैसे कि उन्होंने भगवान का धन्यवाद किया कि अब हमें हमारे देश में या हम में शांति है और अब कोई ठगों के द्वारा भी लूटमार नहीं हो रही है। It is God who sent the British, कि ये भगवान ही है। दूसरे राजकुमार ने कहा कि ये वह भगवान ही है जिसने ब्रिटिश लोगों को यहाँ भेजा है। Our destiny is linked with them, तीसरे राजकुमार ने कहा कि हमारा भाग्य उनके साथ जुड़ा है। लिंक्ड मीन्स जुड़ा है, डेस्टाइन भाग्य, विद देम उनके साथ। The white man has killed और dethroned our kings. The white king, white man की भूरे लोग मीन्स ब्रिटिश लोग, हैज किल्ड वे मार चुके हैं और डिथ्रोन मीन्स हटा चुके हैं अवर किंग्स हमारे राजा को। कि पहला नागरिक बोला कि सफ़ेद लोगों ने, श्वेत लोगों ने हमारे राजाओं को मार दिया है और उनके और या उन्हें सिंहासन से उतार दिया है। Some kings were not good, कुछ राजा अच्छे नहीं थे, बट आफ्टर ऑल लेकिन वास्तव में आखिरकार they were of this land, लेकिन वे इसी भूमि के थे। कि भले ही वे अच्छे राजा नहीं थे लेकिन थे तो इसी भूमि के। Now we have become slaves of foreigners, कि अब हम फॉरेनर्स यानी विदेशियों के स्लेव्स यानी गुलाम बन चुके हैं। ब्रिटिश रूल, ब्रिटिश रूल जो आया 1765 से लेकर के 1836 तक। Religious leaders preached preached ideas like untouchability and child marriage.
ब्रिटिश लीडर्स, रिलीजियस लीडर्स जो धार्मिक नेता थे, उन्होंने प्रीच्ड आदेश दिए, उपदेश दिए, आइडियाज विचार like untouchability and child marriage कि छुआछूत और बाल विवाह के उपदेश दिए। Anyone who crosses the seas loses his religion कि कोई भी व्यक्ति जो समुद्र को पार करता है वह अपना धर्म खो देता है। धर्म समुद्र को पार करने वाला व्यक्ति। All the misery in the world is due to women. और एक नागरिक ने कहा, एक धर्म गुरु ने कहा, दूसरे धर्म गुरु ने कि संसार में सभी दुख जो हैं वो किसके कारण हैं? महिलाओं के कारण हैं। The truth was that Indians had lost self respect, the British scorned them. The truth, सच्चाई ये थी कि भारतीय लोगों ने अपना सेल्फ रेस्पेक्ट, अपना आत्मसम्मान खो दिया था, खो चुके थे। और the British scorn them, और अंग्रेज या ब्रिटिश ने उनसे स्कॉर्न की या घृणा की। The native are unworthy of trust, incapable of honesty. The natives की इस नेटिव्स यहाँ के जो लोग हैं वो अनवर्दी अयोग्य हैं, ऑफ ट्रस्ट विश्वास करने के पात्र नहीं हैं, और इन इनकैपेबल ऑफ ऑनेस्टी और ईमानदारी के योग्य भी नहीं है। ट्रू सच सत्य है, your honour but I am honest कि श्रीमान यह बात सत्य है लेकिन मैं ईमानदार हूँ। Being merchants the British wanted quick profits, their heavy taxes forced farmers to abandon their fields. Being merchant व्यापारी होने के कारण या व्यापारी होने पर अंग्रेज जो थे वो वांटेड चाहते थे क्विक प्रॉफिट्स कि वे शीघ्र प्रॉफिट्स कमाना चाहते थे, लाभ कमाना चाहते थे, और उन्होंने किसानों पर जो है हैवी टैक्स लगाने शुरू कर दिए। उनको भारी करों के कारण किसानों को अपने खेतों को त्यागने के लिए विवश होना पड़ा। But your men are taking all my crop. एक किसान ने कहा कि तुम्हारे जो लोग हैं वो मेरी सारी फसल ले गए हैं कि मैं टैक्स कहाँ से दूंगा। You are still in arrears, if you don't pay next week I will send you to jail. कि तुम अभी भी तुम्हारे ऊपर कर बकाया है, अगर तुमने यह कर अगले सप्ताह तक नहीं चुकाया तो मैं तुम्हें जेल भेज दूंगा।
Still the British invented other methods which gave them more profits. अब अंग्रेज़ों ने या ब्रिटिश ने अन्य मेथड्स, अन्य तरीकों को अपनाना शुरू कर दिया जिससे उन्हें और ज़्यादा प्रॉफिट्स मिलता, लाभ मिलता। Inevitably famines followed between 1822 and 1836. 15 lakh Indian died of starvation. अनिवार्य रूप से अकाल पड़ने शुरू हो गए और 1822 और 1836 के मध्य भूख से 15 लाख भारतीयों की मृत्यु हो गई। The British policies ruined the expert artisans and their business. जो ब्रिटिश पॉलिसीज थी, ब्रिटिश नीतियों ने, पॉलिसीज नीतियों ने रियून्ड नष्ट कर दिया था द एक्सपर्ट आर्टिसंस, जो निपुण आर्टिसंस थे, शिल्पकार थे, उनको बर्बाद कर दिया था एंड their business और उनके व्यापार को। The goods manufactured in England should not have any import duty when brought into India. जो गुड्स, सामान, चीज़ें मैन्युफैक्चर्ड जो बनाई गई थी इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में बनाई गई जो वस्तुएँ थीं उनको भारत में लाने का जो इम्पोर्ट निर्यात किया गया था उस पर कोई कर नहीं लगाया गया, टैक्स नहीं लगाया गया। आ गुड आइडिया, एक अच्छा विचार। The East India Company's laws began to cripple Indian industries. और ईस्ट इंडिया कंपनी ने कानूनों, ईस्ट इंडिया कंपनी के कानून ने भारतीय उद्योगों को बिगाड़ना शुरू कर दिया, क्रिपल बिगाड़ना शुरू कर दिया था। और फोर इंसिडेंट जो हुआ है राम मोहन रॉय 1772 से लेकर के 1833 तक। Ram Mohan Roy, a learned man from Bengal, understood what was wrong with the country. Ram Mohan Roy एक विद्वान व्यक्ति थे बंगाल के, जो ये समझ गए थे कि देश में क्या गलत हो रहा है। Let us not despise ourselves, our ancient culture is great. कि हमें डेस्पाइज, हमें खुद से, स्वयं से नफरत नहीं करनी चाहिए, ईर्ष्या नहीं करनी चाहिए।
Our ancient culture जो हमारी भारतीय प्राचीन संस्कृति है वो महान है। And we are capable of greater achievements और हम अधिक या ज़्यादा उपलब्धियाँ प्राप्त प्राप्त करने के योग्य हैं। We must first reform our society पहले हमें अपने समाज को सुधारना चाहिए। Superstitions have been ruining us अंधविश्वास हमें तबाह कर रहे हैं। सुपरस्टिशंस अंधविश्वास have been ruining अस हमें बर्बाद कर रहे हैं। He told his wife Uma उन्होंने अपनी पत्नी उमा से कहा cows are of different colours कि गाय भिन्न भिन्न कलर की होती हैं, रंग की होती हैं बट किंतु the colour of their milk is the same लेकिन उनके दूध का जो कलर होता है वो एक जैसा होता है। Different teachers have different opinions कि भिन्न भिन्न जो टीचर्स उपदेशक होते हैं वो अलग अलग उपदेश देते हैं, उनके विचार अलग अलग या अपने मतों को अलग अलग तरीके से रखते हैं। But the essence of every religions in is the same लेकिन प्रत्येक धर्म का जो असेंस सार होता है या मतलब होता है वो एक समान होता है। He was attracted by science and modern knowledge way science विज्ञान और आधुनिक ज्ञान से आकर्षित हुए। Knowledge should be practical and scientific कि ज्ञान जो है वो प्रायोगिक और वैज्ञानिक होना चाहिए। He crossed the seas and went to England उन्होंने समुद्र पार किया और वे इंग्लैंड चले गए टू सी देखने के लिए what made the British powerful कि ऐसी क्या चीज़ है जो ब्रिटिश या अंग्रेज़ों को पावरफुल या शक्तिशाली बनाती है। There he told them वहाँ उन्होंने उनसे कहा we accept you as rulers कि हम तुम्हें शासक के रूप में स्वीकार करते हैं and you must accept us as subjects लेकिन तुम्हें भी हमें अपनी प्रजा के रूप में स्वीकार करना चाहिए। बट you must remember लेकिन तुम्हें अवश्य याद रखना चाहिए the responsibilities a ruler owes to his subject कि एक शासक की उसकी प्रजा के प्रति जिम्मेदारियाँ क्या होती हैं, उनको तुम्हें याद रखना चाहिए। He started newspapers but the suspicious British stopped them in 1823 कि राम मोहन राय ने अखबार शुरू किए, लेकिन अंग्रेज़ों ने 1823 में उन पर रोक लगा दी। अब पांचवी जो इंसिडेंट थी वो थी ऑपरेशन 1765 से 1835 तक। ऑपरेशन मीन्स विरोध, उत्पीड़न। ऑपरेशन मीन्स उत्पीड़न। अब अंग्रेज़ों ने या ब्रिटिश लोगों ने कैसे भारतीय लोगों को उत्पीड़ित किया उत्पीड़ित किया। But the British continue to oppress Indians. लेकिन जो ब्रिटिश लोग थे वो कंटिन्यूड लगातार इंडियंस भारतीयों को ऑप्रेस कर रहे थे, उत्पीड़ित कर रहे थे। In 1818 they had passed regulations third. उन्होंने 1818 ईस्वी में तीसरा नियम पास किया। अंडर it, इसके अंतर्गत an Indian could be jailed without trial in a court, कि कोई भी भारतीय बिना न्यायालय में सुनवाई के जेल जा सकता है। All the time British officers in India drew big salaries and also made fortunes in private business. All the time British कि हर समय ब्रिटिश अधिकारियों द्वारा भारत में बड़ी तनख्वाह ली जाती थी और उन्होंने निजी व्यवसाय में भी अपनी चम, अपना बिजनेस या अपना अपना भाग्य चमका लिया था। By 1829 Britain was exporting British goods worth seven crore rupees to India और अठारह सौ उनतीस ईस्वी तक ब्रिटेन सात करोड़ रुपए का ब्रिटिश माल भारत को निर्यात कर रहा था। The British prospered on the company's loot while Indian industries began to die. और ब्रिटिश कंपनी की लूट से समृद्ध होते हुए जबकि भारतीय उद्योग बंद होने शुरू हो गए थे कि जो लूट का माल था उससे ब्रिटिश कंपनी को लाभ हो रहा था और भारतीय उद्योग बंद होते जा रहे थे। Governor general Bentinck reported back home कि गवर्नर जनरल बेंटिंक ने वापस घर या ब्रिटेन को खबर दी। The bones of cotton weavers are bleaching the plains of India कि सूत काटने वाले जुलाहों की हड्डियाँ भारत की समतिल समतल जमीन को विरंजित कर रही हैं। Plains are bleaching the plains of India. अब सिक्स इंसिडेंट था डिससेटिस्फैक्शन 1835 एंड 56। डिससेटिस्फैक्शन असंतुष्टि।
Education in India was in Persian and Sanskrit कि भारत में जो शिक्षाएँ थी वो फारसी और संस्कृत में थी। In 1835 a Englishman named Macaulay suggested a change और 1835 ईस्वी में एक अंग्रेज़ ने इसमें कुछ परिवर्तन का सुझाव दिया। Who should teach the natives through the English language we should teach उन्होंने कहा कि हमें यहाँ के लोगों को इंग्लिश सिखानी चाहिए। I agree मैं सहमत हूँ। English education produced clerks to whom the British gave petty jobs under them कि इंग्लिश एजुकेशन प्रोड्यूस्ड क्लर्क्स कि अंग्रेज़ी शिक्षा ने क्लर्क्स लिपि जो होते हैं उनको उत्पन्न किया या लिपि बनाए और जिन्हें ब्रिटिश अपने नीचे तुच्छ नौकरियाँ दिया करते थे। Incidentally it also produced a new generation of intellectuals और इंसिडेंटली संयोग से इससे एक बुद्धिमान नई युवा पीढ़ी का भी उद्भव हुआ। We must educate our brothers हमें अपने भाइयों को शिक्षित करना चाहिए and try to improve their material condition और हमें उनकी मटेरियल या भौतिक हालातों में सुधार करना चाहिए। For for that we must convey our grievance to the British Parliament और इसके लिए हमें हमें अपने दुखों को ब्रिटिश संसद तक पहुंचाना चाहिए। By 1856 the British had conquered the whole of India और 1856 तक ब्रिटिश ने या अंग्रेज़ों ने पूरे देश को जीत लिया था। अब आप देखिएगा इसमें मैप में दिखाया गया है स्टेट्स ब्रिटिश एरिया कि अब केवल थोड़े थोड़े जो पीले रंग के हैं वो राज्य बचे थे और रेड कलर का आप देखिएगा ये जहाँ पे ब्रिटिश का था, ये सारी एरिया ब्रिटिश की हो गई थी अट्ठारह तक। They care little about the needs of India कि वे भारत की, भारतीय लोगों की आवश्यकताओं के लिए बहुत कम केयर करते थे, विचार करते थे। Our kings have become puppets and we have lost our old jobs कि हमारे राजा अब पपेट्स या कठपुतलियाँ बन गए हैं और हमने हमारी जॉब या हमारी नौकरियाँ खो चुके हैं। एंड लैंड्स भूमि they are converting our brothers वे हमारे भाइयों में परिवर्तन कर रहे हैं, हमारे धर्म में परिवर्तन कर रहे हैं। You only talk do something to drive them out. फिर अगले नागरिक ने कहा कि तुम केवल बातें कर रहे हो, उन्हें बाहर निकालने का भी कुछ विचार करो। ये भारतीय लोग अब आपस में बातें करने लगे थे। अब सिक्स सेवन इंसिडेंट थी द स्पार्क्स 1855 से लेकर के 1857 तक। अब स्पार्क यानी चिंगारी फैल चुकी थी। जब भारतीय लोग बहुत ज़्यादा पीड़ित हो गए थे, पीड़ित हो गए थे अंग्रेज़ों से, ब्रिटिश से, तो अब चिंगारी फैल गई थी। The taxes continue to ruin the peasants. Taxes करों ने पीजेंट्स मीन्स फार्मर, किसानों को नष्ट कर दिया था किसानों का लगातार टैक्स ने। In Bengal the Santhals who had lost their lands under new land rules became desperate. In 1855 they rose in rebellion and massacred European and their supporters alike. Bengal में नए भूमि नियमों के कारण जो संथाल अपनी ज़मीन खो चुके थे, निर्भीक हो गए थे, क्योंकि उनके पास ज़मीनें भी नहीं बची थी, तो वो डर किस बात का था, अब वे निर्भीक हो गए थे और 1855 में खड़े हो गए और उन्होंने यूरोप वासियों और उनके जो समर्थक थे उनको मारना शुरू कर दिया। Discontent was brewing in the East India Company's armies too. असंतुष्टि की भावना, डिसकॉन्टेंट असंतुष्टि की भावना ने ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में धीरे धीरे, ईस्ट इंडिया कंपनी की सेना में भी जो असंतुष्टि की भावना थी वो धीरे धीरे पनप रही थी। एक सैनिक बोला, the white soldiers gets huge pay, mansions to live in servants, कि गोरे जो सिपाही हैं को भारी तनख्वाह, रहने के लिए मकान और नौकरी मिलती थी। तो दूसरे सिपाही ने कहा, while we get a pittance and slow promotions, और जबकि हमें एक दयापूर्ण वेतन और धीमी पदोन्नति मिलती है कि हमारा प्रमोशन भी नहीं होता है। फिर अगले सिपाही ने कहा, the Angrez ask us to cross the sea which is against our religion, कि अंग्रेज जो है हमें समुद्र पार करने के लिए कहते हैं जबकि ये हमारे धर्म के विरुद्ध है। Who is the topi wala to abolish our age old customs, कि चौथे सिपाही ने कहा हमें ये टोपी वाला कौन होते हैं हमारी सदियाँ सदियाँ पुरानी परंपराओं को बदलने वाले। We must drive out the Angrez, कि हमें अवश्य ही अंग्रेजों को बाहर निकालना चाहिए, चौथे सिपाही ने कहा।
Sepoy Mangal Pandey attacked the adjutant of his regiment and was executed. कि सिपाही मंगल पांडे ने अपने रेजिमेंट के उच्च अधिकारी पर आक्रमण कर दिया और उसे मार डाला। Thousands of other sepoys revolted, they were stripped of their uniform. Thousands, हजारों जो अन्य सिपाही थे उन्होंने भी विद्रोह कर दिया और उनकी वर्दी उतार दी गई, अपमान किया गया और बेड़ियों में डाल दिया गया। Few Englishmen had care to understand Indian custom और the people's mind. कुछ ही अंग्रेज लोग थे जिन्हों जो भारतीय लोगों की चिंता करे करते थे या उनको समझा, उनके रीति रिवाजों को। ओहो proud Brahmin soldiers, do you know that the grease grease on the bullet you have to bite is made from the fat of cows and pigs. उन्होंने कहा कि हे बेचारे ब्राह्मण सिपाहियों, क्या तुम जानते हो कि गोली का जो खोल तुम मुंह से उतारते हो वो गाय और सुअर की चर्बी से बना हुआ है। व्हाट, क्या? The white man has deceived us too, कि गोरे लोगों ने हमें भी धोखा दिया है। Soon chapatis were sent from village to village to tell the people that their emperors would must would want their services. शीघ्र ही गांव में या गांव से दूसरे गांव चपातियां भेजी गईं और लोगों को यह बताने के लिए कि उनके शासक को उनकी सेवाओं की आवश्यकता है। Yes, all my village man will be ready, कि हाँ मेरे सारे लोग या गांववासी तैयार रहेंगे, वहाँ के ग्राम प्रधान ने कहा। Similarly similarly lotus flowers circulated among Indian soldiers, कि इस तरह से कमल के फूलों को भारतीय सिपाहियों के मध्य वितरित किया गया, उनका एक सीक्रेट बनाया गया, रहस्य बनाया गया। डेथ टू the foreigner, विदेशियों के लिए मृत्यु। The masses gave all help and shelter to the patriots. अधिकतर लोगों ने हर संभव मदद की और देशभक्तों को शरण दी। सभी लोग एकजुट हो गए थे। अब रिवोल्ट हो गया था। आठवीं जो इंसिडेंट हुई रिवोल्ट, रिवोल्ट मीन्स विद्रोह।
Then there was a violent outbreak at Meerut. अब मेरठ में हिंसात्मक विद्रोह उठ खड़ा हुआ था। The sepoy marched to Delhi. सिपाहियों ने दिल्ली की ओर मार्च किया। Long live our emperor Bahadur Shah, कि हमारे जो शासक हैं बहादुर शाह की आयु लंबी हो। The rebellion spread wider, जो रिवेलियन थे, विद्रोही थे, वो दूर दूर तक फैल गए। Many landlords had lost their lands because of the British policies and they were sour. बहुत सारे जमींदार थे जो अंग्रेजी लोगों की नीतियों के कारण अपनी ज़मीन खो चुके थे और वे भी वे भरे हुए बैठे थे, दुख से भरे हुए बैठे थे। The white man's rule must end, कि अंग्रेज लोगों का जो शासक है वो अवश्य ही समाप्त होना चाहिए। Yes we will help you, कि हाँ हम तुम्हारी सेवा हेल्प मदद करेंगे। नाइन, अब नाइन की जो इंसिडेंट थी अठारह सौ सत्तावन की, the fight for freedom, अब स्वतंत्रता के लिए लड़ाई शुरू हो गई थी। Many former rulers former rulers like Begum Hazrat Mahal of Lucknow were bitter, कि पहले पूर्व शासक थे जो लखनऊ की बेगम हजरत महल थी वो भी क्रोधित थीं। The white man has taken away my kingdom, कि भूरे लोगों ने, गोरे लोगों ने मेरे राज्य को ले लिया है। Popular leaders like Maulvi Ahmadullah of Faizabad told the people, Faizabad के मौलवी अहमदुल्ला जैसे लोकप्रिय नेताओं ने लोगों से कहा, Rise brothers rise, the Angrez is ruining our land, कि उठो भाइयों उठो, अंग्रेज हमारी ज़मीन को नष्ट कर रहे हैं। The people rose everywhere in Bareilly, Kanpur and Allahabad, कि प्रत्येक जगह लोग उठ खड़े हुए, जैसे बरेली, कानपुर और इलाहाबाद में। अजीमुल्ला खान टोल्ड तात्या टोपे, अजीमुल्ला खान ने तात्या टोपे से कहा, we should have Peshwa Nana Saheb as our leader in this war of independence, कि हमें इस स्वतंत्रता की लड़ाई में पेशवा नाना साहेब को अपना नेता बनाना चाहिए। The patriots pounced upon the British and fought pitched battles all over North India.
देशभक्त ब्रिटिशियों पर टूट पड़े और संपूर्ण उत्तर भारत में जमी हुई लड़ाई लड़ी। 80 year old Kunwar Singh of Bihar received a bullet in his wrist. 80 वर्षीय बिहार के कुंवर सिंह की कलाई में एक गोली लगी और Mother Ganga this is my last offering you. और उन्होंने उसे काटकर अलग कर दिया और क्या कहा कुंवर सिंह ने, गंगा माँ यह मेरी ओर से आपको अंतिम भेंट है। तो बच्चों इस टाइप से अठारह सौ सत्तावन तक की क्रांति, सत्रह सौ सत्तावन से लेकर के अठारह सौ सत्तावन तक की जो इंसिडेंट हुई हैं वो आपको इस चैप्टर के माध्यम से बताई गई है, ग्लिम्पसेस ऑफ the past, जो आपने अपने हिस्ट्री के चैप्टर में भी पढ़ी हैं और I think ये आपको पहले से अंडरस्टैंड भी होगी और कुछ इस चैप्टर को पढ़ाने से भी समझ में आ गई होगी। Okay student, thank you, take care.